Hello friends, you are welcome in million concepts of English. हम U P T G T English के लिए जो 2000 के लिए हम आज पढ़ेंगे tintern abbey. William Wordsworth की एक फिलोसफिकल पोइम है और इसका जो फुल टाइटल है line composed a few miles above Tintern Abbey on revisiting the banks of the Wye during a tour July 13, 1798। ये इस पोइम का फुल टाइटल है। इस पोइम में हम कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनसे फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस आस्क किए जाते हैं। उसके बाद लाइन टू लाइन इसकी एक्सप्लेन पढ़ेंगे और वीडियो लंबा हो जाएगा, लगभग एक घंटे का होगा, तो प्लीज़ फुल वीडियो देखना और एक एक लाइन आपको समझ में आ जाएगी। अब समझिए tintern abbey क्या है। Tintern Abbey is a monastery 10 miles above from the confluence of Wye and Severn river. ये दो नदियां हैं, एक बाय है और दूसरी सेवर्न। इन नदियों के संगम से, कन्फ्लुएंस से 10 माइल्स एबव जो है वो स्थापित है। और it were ruins of Tintern Abbey which was a famous abbey in the middle ages. ये मिडिल एजेस, एजेस का फेमस मठ था जो अब रुइन में बदल चुका है। अब कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, फिर कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट पढ़ेंगे। How many times did William Wordsworth visit Tintern Abbey throughout his life? तो अपने जीवन में 3 बार विलियम वर्ड्सवर्थ tintern abbey को विजिट करने गए। First time 1793, second time after 5 years 1798, and third time before his death, 9 years before his death 1841। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे। ये भी इंपॉर्टेंट बनता है। Tintern Abbey is written in blank verse, hero couplet, iambic tetrameter और फ्री वर्स। तो ये ब्लैंक वर्स में इनकी कंपोज की गई पोइम है और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसको अक्सर पूछा भी जाता है। The Tintern Abbey, the literary form क्या है इसकी? The literary form of Tintern Abbey is dramatic monologue, dramatic lyric, soliloquy या पिंडारिक ओड। तो ये आपका ड्रामेटिक लिरिक है और जो ड्रामेटिक मोनोलॉग मानते हैं गलत हैं। मैंने ड्रामेटिक मोनोलॉग और ड्रामेटिक लिरिक पर जो डिफरेंस है उसको यहाँ पर पढ़ा है, पढ़ाया गया है, वीडियो देख लेना। और एम एच अब्राहम में ज्यों का त्यों जैसा बताया गया है वैसा ही मैंने बताया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। In how many stages William Wordsworth love of nature is describe in Tintern Abbey. तो tintern abbey में जो विलियम वर्ड्सवर्थ का लव ऑफ नेचर है वो थ्री स्टेजेस में दर्शाया गया। हालांकि लव ऑफ नेचर इनका फोर नेचर में है, फोर स्टेजेस में है, लेकिन tintern abbey में ये थ्री स्टेजेस में दर्शाया गया है। ठीक है, प्रेजेंट किया गया है। अब इन फोर स्टेजेस जो हैं, ये सॉरी थ्री स्टेजेस जो दर्शाई गई हैं वो लाइन सिक्सटी से लेके लाइन वन हंड्रेड थर्टीन तक हैं। तो ये थ्री स्टेजेस क्या हैं बाद में भी समझेंगे, जब लाइन में पढ़ेंगे वहाँ समझ में आ जाएगा, लेकिन यहाँ समझ लेते हैं। देखिए, फर्स्ट स्टेज में सिंपल डिलाइट है, जब एक बालक साधारणतः सिंपली प्रकृति की गोद में आनंद लेता है, खेलता है, कूदता है, पेड़ों पे चढ़ता है, यानी कि इधर उधर घूमता है। तो ये एक लड़कपन का एक प्यार हुआ, कोई कुछ नहीं, केवल सिंपल आनंद लेना है। सेकंड स्टेज में क्या है, वो वर्ड्सवर्थ का लव ऑफ नेचर है, वो सेंसुअसनेस है। तो जो प्रकृति में प्लेजर को एक्वायर करना है वो सेंसुअसनेस से है, बाई सेंस से, आंखों से, कान से, इन सब चीज़ों से। तो ये एक प्रकार का फिजिकल लव कहलाता है। और जो थर्ड स्टेज है वो आपका स्पिरिचुअल लव है। द थर्ड स्टेज में जो क्या है, स्पिरिचुअल है। The love for nature when his soul began to see the soul of nature. तो उनकी सोल प्रकृति में जो व्याप्त आत्मा है, तो प्रकृति के आत्मा को सी करना शुरू कर देती है, देखना शुरू कर देती है। और दो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, उनको समझिए। tintern abbey जो है सेवनटीन नाइन्टी एट में पब्लिश हुई, और किस में पब्लिश हुई? लिरिकल बैलेड्स में, जो इनका पोइम का वॉल्यूम है। और इसमें ये लास्ट पोइम थी। आप जानते हैं कि सैमुअल टेलर कॉलेज यानी एस टी कॉलेज और विलियम वर्ड्सवर्थ ने मिलकर के सत्रह सौ अट्ठानवे में एक एडिशन पब्लिश कराया था, जिसमें आपकी ट्वेंटी थ्री पोइम थी, फोर बाय एस टी कॉलेज और नाइनटीन बाय विलियम वर्ड्सवर्थ, जिसमें लास्ट पोइम थी tintern abbey. और Tintern Abbey is written in blank verse और the poem is a dramatic lyric. Important point में पूछे जा सकते हैं। अब हम लाइन बाय लाइन इसका एक्सप्लेन पढ़ेंगे।
Five years have passed, five summers with the length of five long winters, and again I hear these waters rolling from their mountain spring with soft, with a soft inland murmur. पाँच वर्ष बीत गए हैं, पाँच गर्मियाँ बीत गई हैं और लंबी लंबी पाँच सर्दियाँ बीत गई हैं। सर्दियों को इसने लंबा क्यों कहा है वर्ड्सवर्थ ने? Because England as well as in whole Europe जो आपकी विंटर्स होती हैं वो काफ़ी लंबी होती हैं। एंड अगेन I hear, और फिर मैं दोबारा सुन रहा हूँ पाँच वर्ष बाद, दीज वाटर्स, इन नदियों को, इन नदियों की आवाज़ को, rolling from their mountains spring with soft inland murmur, जो कल कल की कोमल आवाज़ करती हुई पहाड़ों के झरनों से नीचे को बह रही हैं। फिर कह रहा है once again do I behold the steep and lofty cliffs, एक बार फिर मैं इन ढलुआ और ऊंची ऊंची चट्टानों को देख रहा हूँ। That on wild secluded scene impress, जो जंगली एकांत सीन है, जंगल का एकांत सीन है, वो प्रभावित कर रहा है। The thoughts of more deep seclusion, मेरे अंदर के जो एकांत विचार हैं उनको। तो ये जो एकांत वातावरण है वन का, जंगल का, तो वही मेरे मन का जो एकांत वातावरण है उसको आकर्षित कर रहा है। And connect the landscape with the quiet of the sky, और जो ब्यूटीफुल लैंडस्केप है वो आकाश से मिल रहा है, यानी कि धरती और आकाश मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि बहुत ही ब्यूटीफुल जो है आपका ब्यूटियस जो है नेचर है। The day is come when I again repose here under this dark sycamore and view these plots of cottage ground, these orchards tufts. बोले एक बार दिन फिर आ गया, आई अगेन रिपोज हेयर, जब मैं यहाँ पर दोबारा पहुँच गया हूँ इस अंधेरे से दिखने वाले डार्क साइकामोर, साइकामोर यहाँ पर एक ट्री का नाम है, के नीचे, और view these plots of cottage ground, जो कुटिया बनी है उनके आसपास जो ग्राउंड है उन प्लॉट्स को देख रहा हूँ। दीज ऑर्चर्ड टफ्स, इन बागों के झुरमुटों को देख रहा हूँ, बाग में जो पेड़ है झुरमुट के आकार के उनको देख रहा हूँ। विच एट दिस सीजन, तो ये जो ऑर्चर्ड हैं, ये जो ऑर्चर्ड हैं इस मौसम में, यानी कि जिस मौसम में पोइट वहाँ देखने गया है, विद their unripe fruits, अपने कच्चे फलों से जो है आर क्लैड, लदे हुए हैं, इन वन ग्रीन ह्यू, और कच्चे फल भी हरे होते हैं और पेड़ के पत्ते भी हरे हैं, तो विद वन ग्रीन ह्यू जो आपका कलर जो है वो मिल करके एक ही हरा दिखाई दे रहा है। And lost themselves mid groves and copses, और वो फल जो हैं हरी हरी पत्तियों के बीच में जो है छुप गए हैं और गायब हो गए हैं। तो ग्रुप्स एंड कॉप्सिस का मतलब है स्मॉल कलेक्शन ऑफ ट्रीज। तो पेड़ जो है, इन पेड़ों जो फल हैं, इन पेड़ों के झुरमटों के अंदर हरे होने के कारण छिप गए हैं, दिखाई नहीं दे रहे। Once again I see these hedgerows, hardly hedgerows, little lines of sportive run wild. बोले फिर मैं इन झाड़ियों की जो कतारें हैं उनको देख रहा हूँ, फिर मुझे दिखाई दे रही हैं। हार्डली हेज रोज, ये जो झाड़ियों की कतारें हैं मुश्किल से झाड़ियाँ लगती हैं। Little lines of sportive wood run wild, ऐसा लगता है कि जो जंगल है वो तेज़ी से उन्मादी तौर पर भाग रहा है। देखिए झाड़ियाँ जो है बहुत दूर दूर तक फैली हुई हैं, तो ऐसा लग रहा है जंगल इन छोटे छोटे झाड़ियों से भाग रहा है। These pastoral farms green to the very door, इन गांव के इस देहाती क्षेत्र के फार्म्स को देख रहा हूँ, खेतों को देख रहा हूँ। Green to the very door, जो घर के दरवाजों के बिल्कुल निकट तक हरे भरे हैं। And wreath of smoke sent up, धुओं के छल्लों को ऊपर की ओर उठता हुआ देख रहा हूँ। इन साइलेंस, चुपचाप, फ्रॉम अमोंग द ट्रीज, पेड़ों के बीच से, यानी कि पेड़ों के बीच से जो धुएं के छल्ले उठ रहे हैं, चुपचाप उठ रहे हैं, मैं उनको देख रहा हूँ। विद सम अनसर्टेन नोटिस, ये नहीं पता ये धुएं के छल्ले किस जगह से उठ रहे हैं, इस बात पे नोटिस नहीं है। एज माइट सीम, ऐसा लगता है। Of vagrant dwellers in the houseless woods, यानी कि जो वैगारेंट ड्वेलर्स हैं, जो कि आपके जिप्सीस हैं, इनको जिप्सी बोलते हैं या बंजारे कह सकते हो, बंजारे हैं। इन द हाउसलेस वुड्स, यानी कि टेंट में रहते हैं, जगह जगह तंबू गाड़ लेते हैं, इन जंगल में उनमें रहते हैं। या हो सकता है और सम हर्मिट्स के, हो सकता है कि ये धुआं है किसी संत की, साधु की गुफा से आ रहा हो। Where by his fire the hermit sits alone, जहाँ पर आग के पास जो संत है वो अकेला बैठा हुआ हो। तो ये जो बात, यहाँ तक जो बातें थीं, इन्होंने उस सुंदर से वातावरण को डिस्क्राइब किया है विलियम वर्ड्सवर्थ ने। अगले और डिस्क्राइब करते हैं और इम्पोर्टेंस बताते हैं कि what these beauteous forms were important for his life. क्या कह रहे हैं? दीज ब्यूटियस फॉर्म्स, ये सुंदर सुंदर जो दृश्य हैं, बाई नदी की जो सुंदरता है, tintern abbey के आसपास जो ब्यूटियस फॉर्म है वो through a long absence have not been to me as a a landscape to a blind man's eye. बोले ये जो सुंदर सुंदर दृश्य हैं, हालांकि मैं पाँच वर्ष बाद आया हूँ, तो थ्रू अ लॉन्ग एब्सेंस, इतनी लंबी अनुपस्थिति के बाद भी, have not been to me, मुझको इस प्रकार नहीं रहे, as is a landscape to a blind man's eye, जिस प्रकार कोई भी सुंदर दृश्य एक अंधे व्यक्ति के लिए होते हैं। देखिए अंधे व्यक्ति के लिए सुंदर दृश्य, ब्यूटीफुल फॉर्म जो होती होती है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं रखती। तो ये कवि कह रहे हैं कि उसके लिए ये सुंदर सुंदर दृश्य हैं, इसका अपोजिट बोलें तो बहुत ही इम्पोर्टेंट रहे हैं। कैसे? But oft in lonely rooms and amid the din of towns and cities, अक्सर, लेकिन अक्सर मैंने अकेले कमरों में, mid the din of towns and cities, शहरों के कस्बों के शोरगुल के बीच में, आई ओव्ड टू देम, मैं इन सुंदर सुंदर दृश्यों का आभारी रहा हूँ। तो हो सकता है इन सुंदर सुंदर दृश्यों ने शहर के शोरगुल के बीच में, शहर के अकेले कमरों के बीच में उसको थोड़ा सा आराम पहुंचाया हो, उसके दिल को सूद किया हो। I have owed to them in hours of weariness sensation sweet.
तो जब उबाऊ समय होता है शहर का, यानी कि जब जीवन में उबाऊ समय आता है, वियरिंगनेस का समय आता है, I have owed them to them, मैं उनका आभारी रहा हूँ। यानी कि जब भी उसके पास कभी भी उदासी आई है, जब भी वो कभी परेशान हुआ है, तो ऐसे परेशानी के समय में कह रहा है I have owed to them, यानी कि इन चीज़ों का मैं आभारी रहा हूँ, इन चीज़ों ने कवि को जो है सांत्वना दी है, आराम पहुँचाया है। Sensation sweet felt in blood and felt along the heart. और इन सब ब्यूटियस फॉर्म की जो स्मृतियाँ हैं, जो रिमेम्बरिंग्स हैं, उसने क्या किया है? सेंसेशन स्वीट, एक मधुर सनसनी पैदा की है। फेल्ट इन ब्लड, उसके खून में, फेल्ट अलोंग द हार्ट, उसके दिल में। तो कह रहा है इस सुंदर यादों, जो सुंदर प्रकृति की यादें रही हैं, जो tintern abbey की यादें रही हैं पाँच वर्ष पहले की, तो इन बीच के दौरान जो उसके पाँच वर्ष जो समय उसने बिताया, उस दौरान सेंसेशन स्वीट, उसने संवेदनाएँ महसूस की हैं, मधुर संवेदनाएँ अपने दिल में, अपने ब्लड में। And passing even into my purer mind with tranquil restoration. और ये उसके मन में प्रवेश की, ये सुंदरता उसके मन में बसी रही और इस सुंदरता ने क्या किया उसके मन में, विद ट्रैंक्विल रिस्टोरेशन, इसने उसके मन में एक शांति की स्थापना की। क्या किया? शांति की स्थापना की। तो कहने का मतलब है यह एक प्रकार का जो ट्रैंक्विल रिस्टोरेशन है, ये एक प्रकार का परमानेंट सोर्स हो गया है उसके इंजॉयमेंट का, उसके डिलाइट का। तो ये जो है ये परमानेंट सोर्स सोर्स बन गया। फीलिंग टू, और ऐसी भावनाएँ बन गई हैं ऑफ अनरिमेंबर्ड प्लेजर, मुझे पता नहीं अनगिनत जो प्लेजर हैं इनने मुझको प्रदान किया है। उम्मीद कर रहे हैं आपको थोड़ा बहुत तो समझ में आ रहा होगा। अनरिमेंबर्ड प्लेजर सच परहैप्स, शायद ऐसे आनंद, सच परहैप्स मतलब शायद ऐसे आनंद, as have no slight or trivial influence, जैसे इनका कोई हल्का या तुच्छ सा प्रभाव नहीं पड़ा है, यानी कि बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा पड़ता है on the best portion of a good man's life, एक अच्छे व्यक्ति के, जो अच्छा सज्जन व्यक्ति है उसके जीवन पे। तो कहने का मतलब है जिस प्रकार एक सज्जन जीवन के व्यक्ति पर अनगिनत जो आनंद होते हैं वो उसके जीवन पर प्रभाव डालते हैं। ऐसे ही इन प्राकृतिक दृश्यों के प्रभाव ने उसके जीवन को प्रभावित किया है। हिज लिटिल, तो जो छोटी-छोटी चीज़ें लोगों के जीवन में प्रभाव डालती हैं, his little nameless unremembered acts of kindness and love, एक साधारण व्यक्ति के, सज्जन व्यक्ति के जीवन में छोटी-छोटी अनगिनत, जिनका कोई नाम नहीं दे सकते, अनबुझी या भूली बिसरी बहुत सारी यादें होती हैं दया की और प्यार प्रेम की। तो जो ये सारी बातें दया की, प्रेम की, बहुत सारी बातें एक मनुष्य के जीवन पर प्रभाव डालती हैं, उसके जीवन में शांति लाती हैं। उसी प्रकार ये प्राकृतिक दृश्य हैं, ब्यूटियस फॉर्म हैं, उन्होंने कवि के जीवन में, यानी कि विलियम वर्ड्सवर्थ के जीवन में जो है ट्रैंक्विल को रिस्टोर किया है, शांति को स्थापित किया है। नेक्स्ट वन, अगले कह रहे हैं नोर लेस आई ट्रस्ट, मुझे विश्वास है बिल्कुल भी कम नहीं, to them I may have owed another gift. Another gift का मतलब इसको एक गिफ्ट पहले मिल गया है। कौन सा गिफ्ट? कि इसके जीवन में इन ब्यूटीस फॉर्म में जो है ट्रैंक्विल को यानी शांति को रिस्टोर किया है। एक गिफ्ट तो हो गया। अब second one, to them I may have another gift, मेरे पास दूसरा उपहार मिला है। चलिए दूसरे, उस दूसरे उपहार को जानते हैं, वो क्या है? ऑफ एस्पेक्ट मोर सबलाइम, एक एस्पेक्ट दिया है, एक तथ्य दिया है उसके जीवन को, उसके जीवन का एक पहलू दिया है, मोर सबलाइम जो बहुत उच्च पहलू है। दैट ब्लेस्ड मूड, क्या दिया है? एक उसको ब्लेस्ड मूड दिया है। तो दूसरा, पहले तो शांति स्थापित हो गई और दूसरा क्या हो गया? ब्लेस्ड मूड, यानी कि सौभाग्यशाली सुखी उसके पास मनोवृत्ति उसको प्राप्त हो गई। कैसी मनोवृत्ति? In which the burden of the mystery, in which the heavy and the weary weight of all this unintelligible world is lightened. ऐसी उसको मनोवृत्ति मिली है, उसके सुखद सौभाग्यशाली उसको जीवन मिला है, जिससे जीवन के जितने भी बर्डन हैं, जीवन के जितने भी क्या है बर्डन है, रहस्य हैं, और heavy and weary weight, heavy and weary weight का मतलब होता है खाने कमाने की जितनी भी प्लानिंग्स होती हैं, जीवन के जितने उतार चढ़ाव होते हैं, of this all this unintelligible world, इस अबूझ संसार के, इस गूढ़ भरे संसार के, इज लाइटेंड, सब हल्के हो जाते हैं। इस प्रकार की उसको मनोवृत्ति इन प्राकृतिक दृश्यों ने प्रदान की है। That serene and blessed mood, कौन सा वाला? यही वाला ब्लेस्ड मूड की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? ब्लेस्ड मूड की। तो कह रहे हैं that serene and blessed mood in which the affection gently leads on until the breath of this corporeal frame. ऊपर कर लें, थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा, कि जो सीरीन और ब्लेस्ड मूड है, इस सीरीन एंड ब्लेस्ड मूड ने इन विच द अफेक्शन, जो स्नेह की प्राप्ति हुई है, जेंटली लीड्स अस ऑन, हमको आगे की ओर तरक्की प्रदान करते हैं। यह हमारे जीवन का मार्ग सुगम बनाते हैं और भविष्य की तरफ, भविष्य की प्रोग्रेस की तरफ हम आगे की ओर बढ़ जाते हैं। कब तक? Until the breath of this corporeal frame, इस जो आपका कॉर्पोरल फ्रेम है, ये आपकी जो मॉर्टल बॉडी है, and even the motion of our human blood, और उस समय तक जब हमारे जो मनुष्य के शरीर में ब्लड का जो गति है ऑलमोस्ट सस्पेंडेड, हमेशा हमेशा के लिए लगभग लगभग समाप्त हो जाती है, तो ऐसे समय तक में भी ये जो ब्लेस्ड मूड है वो अपना काम करता है। वी आर लेड एस्लीप, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, we are laid asleep in body, हमारा शरीर तो सुस्त हो जाता है। कहने का मतलब है here physical body is now irrelevant और एस्लीप, कह सकते हैं कि हमारा जो फिजिकल बॉडी है वो लगभग लगभग इररिलेवेंट हो जाती है, कोई मतलब नहीं रहता, और हमारी आत्मा जागृत हो जाती है। कहने मतलब यहाँ पर सोल मैटर रख रही है, सोल का मैटर्स है, और फिजिकल बॉडी क्या हो गई, इररिलेवेंट। तो we are laid asleep in body, शरीर तो हमारा एस्लीप हो जाता है, शरीर काम करना बंद कर देता है, and become a living soul, लेकिन हम जो है वो एक लिविंग सोल बन जाते हैं, यानी कि हमारी आत्मा जागृत हो जाती है, यानी कि हमको इनलाइटमेंट जो है प्राप्त हो जाता है। तो कहना these beauteous form kindle in us, in us The living soul, यानी कि जीवंत आत्मा हमको प्रदान करते हैं, एक भविष्य को दृष्टा, हमारी आँख, हमारा शरीर जो है या हमारी जो आत्मा है वो दृष्टा बन जाती है। While with an eye made quiet by power of harmony and the deep power of joy we see into the life of things. तो बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये भी, कह रहा है while with an eye made quiet, जो आई होती है वो बिल्कुल शांत हो जाती है, यानी कि हम आँखों से अब नहीं देखेंगे, अब किससे देखेंगे? आँखें अब नहीं देख पाती वो चीज़। बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो अंदर छिपी होती हैं जिसको हम आँखों के द्वारा नहीं देख सकते। देखिए ये जो लाइन्स हैं ये कब फिलोसफिकल है। यहाँ कह रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ों को हम आँखों के माध्यम से नहीं देख पाते, उनको हम अपने मन की आँखों से देख पाते हैं। तो कह रहा है with while with an eyes made quiet, शांत हो जाती हैं। फिर क्या होता है? By the power of harmony, हम हारमोनी की शक्ति द्वारा, यानी कि हम सद्भाव की शक्ति द्वारा, and the deep power of joy, आनंद की गहन शक्ति के द्वारा, we see into the life of things, जो चीज़ें हैं हम उनके अंदर झांकते हैं, उनमें क्या जीवन है, प्रकृति के अंदर क्या आत्मा है, इनको हम झांकते हैं। उम्मीद कर रहे हैं यहाँ पर तक आपको समझ में आया होगा। चलिए फिर यहाँ पर ये पॉइंट रख रहे हैं, क्या रख रहे हैं? इफ दिस, इफ दिस, यदि ये, ये क्या यहाँ पर इसका अर्थ है कि प्रकृति में या प्रकृति की सुंदरता में या प्रकृति ने जो इसको प्रदान किया है या प्रकृति के प्रति पोइट का जो रिलेशन है वो सब be but a vain belief, लोगों को एक व्यर्थ का विश्वास लगे। लोग कहें बोले नहीं ये व्यर्थ की बातें हैं, बोले ऐसा कहीं होता है क्या कि प्रकृति में आप आत्मा के दर्शन कर ले रहे हो या प्रकृति ने आपको इतनी शांति ब्लेस्ड मूड दिया है। तो लोगों को भले ही ये बात बेकार लगे, बेन बिलीफ लगे, येट ओ हाउ ऑफन, फिर भी मैं कैसे अक्सर, in darkness and amid the many shapes, अंधेरे में और कई शेप्स माने लोगों की आकृतियों के बीच में, ऑफ जॉयलेस डे लाइट या दिन के नीरस उजाले में, when the fretful stir unprofitable, तो फ्रेटफुल स्टिर का मतलब है जब जीवन में चिड़चिड़ी जो हलचल हो रही है वो काफ़ी चिड़चिड़ाहट भरी हो, अनप्रॉफिटेबल, ऐसे लगे कि जीवन के जो कार्य हैं वो सब अनप्रॉफिटेबल हैं, कोई वैल्यू नहीं रख रहे। And the fever of the world, और संसार की जो परेशानियां हैं, खाने कमाने की, लोगों से बातचीत की बहुत सारी बातें हैं, वो world have hung upon the beating of my heart, यानी कि हमारे जब ऊपर आ जाती हैं ये सारी जिम्मेदारियां हमारे ऊपर आ जाती हैं तो हमारे हृदय की धड़कनें बढ़ जाती हैं, हमारे हृदय पे बोझ बन जाती हैं। तो कह रहा है हाउ ऑफन, तब मैंने कैसे अक्सर, इन स्पिरिट अपनी आत्मा में, आई हैव टर्न, अपनी आत्मा से कह रहा हूँ, I have turn to thee O Selborne Bay, हे सेल्बर्न बाय नदी, मैं कैसे तेरी ओर मुड़ा हूँ, कैसे मैंने तुझको याद किया है, कैसे मैंने तेरी ब्यूटीयस फॉर्म को जो है अपने मन में याद किया है। Thou wander through the woods how often has my spirit turn to thee, तुम जंगलों के बहने वाली बाय, कैसे मैंने अपनी आत्मा को तेरी तरफ मोड़ा है। अगले पढ़ते हैं। And now with gleam of half extinguished thought, gleam माने चमक होता है, और हाफ एक्सटिंग्विश्ड थॉट जो आधी स्मृतियां बची हुई हैं उन आधी स्मृतियों से अब, and with many recognitions dim and faint, और कई स्मृतियां, कई स्मृतियां जो डिम हो गई हैं, अब धुंधली हो गई हैं, and somewhat of a sad perplexity, और उसमें कुछ प्रकार की दुखी दुख भरी स्मृतियां भी जुड़ गई हैं। देखिए दुख भरी स्मृतियों का यहाँ मतलब है कि शायद सत्रह सौ पचानवे की बात है, सेवनटीन नाइन्टी फाइव की बात है कि इनके ब्रदर जो हैं वो शिप ब्रेक में जो है डूब गए थे। तो वो कुछ स्मृतियाँ थी, कोई सत्रह सौ अट्ठानवे में पोइम लिखी गई है। तो कह रहा है and somewhat of sad perplexity, इसमें कुछ दुखी यादें भी हैं। The picture of mind revives again, तो मन की स्मृतियों ने ये सब बातें दोबारा क्या हो गई हैं, रिवाइव हो गई हैं। वाइल हियर आई स्टैंड, अब मैं यहाँ पर खड़ा हूँ। अब ये प्रेजेंट समय की बातें कर रहे हैं, विलियम डोरथी को बता रहे हैं प्रेजेंट समय की। वाइल हियर आई स्टैंड, जब मैं यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ, Not only with the sense of present pleasure but with the pleasing thoughts that in this moment there is life and food for future years. यहाँ कह रहे हैं कि जब अब इस समय मैं यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ तो ये जो ब्यूटियस फॉर्म देख रहा हूँ तो ये केवल वर्तमान प्लेजर के लिए नहीं है, और जो प्लीजिंग थॉट इस क्षण मिल रहे हैं वो प्लीजिंग थॉट आने वाले समय के लिए एक फूड का काम करेंगे, यानी कि आने वाले समय में सुखद ये जो स्मृतियाँ हैं वो शांति प्रदान करेंगी। तो उम्मीद कर सकते हो कि five years later, five years before की बात है, तो पाँच वर्ष पहले देखे गए दृश्यों ने अब तक उसके मन में ट्रैंक्विल को यानी कि शांति को रिस्टोर किया है। तो ये वर्तमान में जो बातें कर रहा है, यानी वर्तमान में जो पोजीशन है ये आपकी प्रेजेंट प्लेजर नेचुरल है, फ्यूचर में भी उसको आनंद प्रदान करती रहेगी। And so I dare to hope though changed, फिर भी मैं ये कहने की साहस तो कर ही सकता हूँ, हालाँकि थोड़ा बदल जरूर गया है, नो डाउट निसंदेह, what I was when first, मैं कैसा महसूस करता था जब मैं पहली बार यहाँ पर आया था। I came among these hills, मैं इन पहाड़ियों पे घूमने आया था। अब जो लाइंस हैं अगले वो बता रहे हैं कि विलियम वर्ड्सवर्थ का जो फर्स्ट स्टेज है लव फॉर नेचर, तो इसको हम सिंपल डिलाइट बोलेंगे। तो कैसे वो उस समय आया था, तो कैसे उस समय आनंद लिया करता था। एक एक लाइन को समझिए। देखिए अगर लाइंस आपको समझ में नहीं आ रही हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर दें, हो सकता है मैं और बेहतर पढ़ाने की कोशिश करूं, हो सकता है कुछ कमियों को मैं सुधार के करूं। व्हेन लाइक ए रो, जब मैं पहली बार आया था, लाइक अ रो, एक हिरन के बच्चे की तरह था। I wandered over the mountains, मैं पर्वतों पर उछलता कूदता रहता था। By the sides of deep rivers and the lonely levers wherever nature led, जहाँ कहीं भी नदी, जहाँ कहीं भी प्रकृति मुझे ले जाती थी, पहाड़ों पर, नदियों के किनारे या अकेली धाराओं में, हर जगह मैं लाइक ए रो, एक हिरन के बच्चे की तरह घूमा करता था। More like a man Flying from something that he dread, उस व्यक्ति की तरह ऐसे मैं घूमता फिरता था जिन चीज़ों से भागता था, जिन चीज़ों से वो डरता है। यानी कोई व्यक्ति जिन चीज़ों से डरता है उनसे दूर भागता है, तो मतलब उसी तरह मैं यहाँ पर घूमा फिरता करता था। Than one who sought thing he loved, बजाय उसके वह उन जिन चीज़ों को इंसान पसंद करता है वहाँ पर जाता है। बोले मैं वहाँ ऐसे नहीं जाता था, बल्कि इस प्रकार जाता था कि जिस प्रकार कोई व्यक्ति कुछ दृश्यों को देखकर, कुछ चीज़ों को देखकर डर के भागता है, तो मैं भी उसी प्रकार डर कर उछल कूद किया करता था। अब बताना कि प्रकृति उस समय उसके लिए कैसी थी। For nature then the coarser pleasure of my boyish days, मेरे जो बचपन के दिन थे, लड़कपन के दिन थे, उस प्रकार का ये कोर्सर प्लेजर था, यानी कि ये भद्दा आनंद था, आप परिष्कृत कह सकते हो, जिसको शुद्ध ना किया गया हो, ऐसा आनंद था। Of my boyish days and their glad animal movement all gone by. अब जो लड़कपन के जितने भी प्रसन्न करने वाले जो एनिमल मूवमेंट है, यानी कि पशुओं की तरह इधर उधर भटकना, रो की तरह इधर उधर उछल कूद करना, वो जो पशुओं के प्रकार के मूवमेंट हैं वो सब अब क्या हो गए हैं, चले गए हैं। तो अब ये अपने आप को थोड़ा बड़ा मानने लगे हैं, यानी कि पाँच वर्ष बीत चुके हैं, थोड़े बड़े हो गए होंगे भाई। To me was all in all I can't paint. कह रहा है उस समय प्रकृति के जो दृश्य थे वो मेरे लिए ऑल इन ऑल थे। बोले मैं उस बात को अब डिस्क्राइब नहीं कर सकता कि कैसे थे। अब नेक्स्ट लाइन में इनका सेकंड टाइप का जो है प्लेजर बता जा रहा बताया रहा है। तो second stage William Wordsworth love of nature है, जिसको हम सेंसुअस बोलते हैं। तो इसको हम a kind of physical love बोलेंगे, जिसको आँखों के द्वारा, स्पर्श के द्वारा, सेंस यानी कि कहने का मतलब है जिसको हम सेंस के द्वारा फील करते हैं, बॉडी के द्वारा फील करते हैं। व्हाट देन आई वॉज, मैं उस समय कैसा था, ये तो हो गया। The sounding cataracts haunted me like passion. तो जो साउंडिंग करते हुए, आवाज़ करते हुए कैटरेक्ट्स थे, यानी कि झरने थे, haunted me like a passion, मुझे अपनी ओर आकर्षित करते थे, मेरे मन में भावनाएँ उठाते थे, यानी कि लाइक ए पैशन, पागलपन जैसा मैं उन चीज़ों को पसंद करता था। द टाल रॉक्स, ये जो ऊंची चट्टान है, the mountain and the deep and gloomy wood, यह गहरा और अंधेरा भरा जो जंगल है, their colours and their form, जो उनके रंग, उनकी सभी प्रकार की जो फॉर्म्स थे, वर देन टू मी एन एपेटाइट, तो उस समय मेरे अंदर ये सारी चीज़ें एक एपेटाइट, एक भूख को जगा देती थी। नहीं, जब भी मैं इनके बारे में सोचता था तो मुझे भूख जागृत होती थी। ये होता था कि मैं इन चीज़ों को देखूं, बार बार इनके साथ घूमूं, इनके साथ रहूं। A feeling and a love that had no need of remoter charm, जिसमें एक भावना होती थी, एक प्यार उत्पन्न होता था, that had no need of remoter charm, जिसमें किसी दूर से आकर्षण की, यहाँ कह सकते हो बाहरी आकर्षण की ज़रूरत नहीं थी। यहाँ बात कर रहे हैं कि नेचर जो है वो स्वाभाविक सुंदरता होती है, उसको बाहरी तौर पर सुंदर नहीं बनाया जा सकता। It is in itself beauteous in form. तो कहने का मतलब इसको बाहरी चार्म की आवश्यकता नहीं होती। कैसे बाहरी चार्म की? बाई थॉट सप्लाइड, जिसको हम विचारों के माध्यम से सुंदर बनाते हैं। तो विचारों के माध्यम से सुंदर बनाने के लिए जैसे हम सुंदर सुंदर बातें करते हैं, सुंदर सुंदर रचनाएं करते हैं, सुंदर सुंदर सीनरी बनाते हैं और बहुत सारी चीज़ों से, बहुत सारी चीज़ों से सजाते हैं, तो इसको हम बोलेंगे बाहरी जो चार्म है, रिमोटर चार्म है, जिसको हमारे विचारों ने सप्लाई किया है। Nor any interest unborrowed from the eyes, और ना ही ऐसा इंटरेस्ट जो आँखों से ना देखा जा सके। आप कह रहे हैं दैट टाइम इज पास्ट, यानी कि जब हम प्रकृति हमको एपेटाइट पैदा करती थी, भूख पैदा करती थी प्रकृति दृश्यों को देखने की, and all its aching joys, वो समय और इसके कचोटने वाले जो कष्ट प्रदान करने वाले आनंद हैं, आनंद जो हमको बहुत ऐसे आनंद, कभी-कभी आनंद जो है काफ़ी खुशी के आंसू ला देते हैं। तो यहाँ पर कहने का मतलब है ऐसे जॉय जो एकिंग करते थे, are no more and all its dizzy raptures, और इसके कंफ्यूज करने वाले रैप्चर्स हैं, यानी कि डिजी रैप्चर्स हैं, चक्कर देने वाले जो उत्साह थे वो सभी क्या हो गए, गायब हो गए, अब नहीं बचे। तो यानी कि जो बालकपन का था उसके बाद वो गायब हो गया। अब क्या होता है, अब आ जाते हैं इनकी थर्ड स्टेज ऑफ लव में। तो थर्ड स्टेज ऑफ लव क्या है? थर्ड स्टेज ऑफ लव का है जहां पर सोल इन नेचर, यानी कि कवि ने अब नेचर के अंदर सोल को महसूस, प्रकृति के हर एक कण में आत्मा के दर्शन करने शुरू हो गए हैं।
Nor for this faint I, यानी कि जो अभी लड़कपन की सेंसुअसनेस की जो आकर्षण प्राप्त करने का जो आकर्षण था, जो भावना थी, वो गायब हो गई है। तो nor for this I faint nor murmur more nor murmur, बोले इस बात पे ना तो मैं दुखी हूँ, ना ही विलाप कर रहा हूँ, ना ही बड़बड़ा रहा हूँ, ना ही इसकी शिकायत कर रहा हूँ। Other gifts have followed for such loss, ऐसे लॉस के प्रति, यानी कि जो मैंने प्रकृति में जिस प्रकार पहले देखा करता था, बालपन की या बचपन की बातें, या जो जब मैं और बड़ा हुआ उसकी बातें, जब सेंसुअसनेस की बातें होती थी, वो सब गायब हो गई हैं। तो ऐसे लॉस के लिए मैं किसी प्रकार से बड़बड़ा नहीं रहा हूँ, बल्कि मुझे दूसरा गिफ्ट मिला है ऐसे लॉ ऐसे लॉस के लिए। कौन सा है? I would believe abundant recompense, recompense, तो उसको आपका बिल्कुल एबंडेंट रिकम्पेंसेंस मिला है, यानी कि उचित मुआवजा मिला है। कौन सा मुआवजा मिला है? अब बात करते हैं थर्ड स्टेज की, जिसमें विलियम वर्ड्सवर्थ का जो लव ऑफ नेचर है वो आत्मा का दर्शन करना है। For I have learn to look into look on nature, अब मैंने प्रकृति में देखना शुरू कर दिया है। Not as in the hour of thoughtless youth, जब मैं ना सोचने वाला युवा था, यानी कि बहुत ज़्यादा विचार नहीं किया करता था, तो जब मैं उस तरह सोचता करता था, अब मैंने उस तरह से सोचना बंद कर दिया है। बट हियरिंग ऑफ टाइम्स, लेकिन अब अक्सर मैं सुनता हूँ। क्या सुनता हूँ? The still sad music of humanity, अब भी मानवता का जो दुख भरा संगीत है। नॉर हार्श नॉर ग्रेटिंग, वो संगीत ना तो कर्कश है ना कान फोड़ू है। Though the ample power to chasten and subdue, बल्कि उस म्यूजिक में एक ऐसी पर्याप्त पावर है, प्रचुर मात्रा में पावर है, to chasten and subdued. Chasten का यहाँ पर मीनिंग है जो हमको डांटती फटकारती है। चेस्टन का मतलब है जो हमको डांट करके शुद्ध करती है, समझ गए होंगे। एंड सबड्यू और सबड्यू का भी यही अर्थ है। And I have felt a presence, और मैंने एक ऐसी उपस्थिति महसूस की है। तो चेस्टन का मतलब यानी कि जो हमको डांटती फटकारती है, हमको क्या करती है, सॉरी, हमको सजा देती है और हमको अपने बस में कर लेती है, यानी कि हमको अपने कंट्रोल में जो शक्ति रखती है वो एम्पल पावर को, उस पर्याप्त शक्ति को मैं मैंने महसूस किया है। And I have felt A presence that disturbs me with joy, और मैंने प्रकृति में एक ऐसी उपस्थिति को महसूस किया है that disturbs me with joy, जो आनंद के साथ मुझको डिस्टर्ब करती है, और एलिवेटेड थॉट्स, और मुझे उच्च प्रकार के विचार देती है, सेंस सबलाइम, और उच्च प्रकार की भावनाएँ देती है, of something far more deeply interfused, उस चीज़ से ये सब मुझको प्रदान करती है जो काफ़ी गहराई से, इंटरफ्यूज्ड माने घुला मिला है, घुल गया है, वो वहाँ से मुझको आनंद प्रदान करती है। तो उस आनंद की whose set whose dwelling is in the light of setting sun, जिसका निवास छिपते हुए सूरज में है, and round ocean and the living air, उस आत्मा का निवास, उस एम्पल पावर का निवास समुद्र में है, बहती हुई हवा में है, एंड द ब्लू स्काई, नीले आकाश में है, and in the mind of man, और मनुष्य के मन के अंदर भी वही शक्ति है। A motion and a spirit, वो एक ऐसी गति है, एक ऐसी आत्मा है, that impels, that impels the thinking things, जो सोचने वाली चीज़ों को प्रभावित करती है। All the objects and of all thoughts and roll through all things, सभी वस्तुओं में, सभी विचारों में और सभी चीज़ों में वो रमी बसी हुई है, सभी चीज़ों में वो घूम रही है। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं आत्मा की, प्रकृति में जो व्याप्त आत्मा है और उस व्याप्त आत्मा ने कैसे उसको क्या किया है, उसको चेस्टन किया है और सबड्यूड किया है, यानी कि उसको अपने कंट्रोल में लिया हुआ है। Therefore I am I still a lover of meadows and the woods, अभी भी मैं मीडोज को और वुड का प्रेमी हूँ, एंड माउंटेन्स का प्रेमी हूँ, and of all that we behold from this green earth and of all the mighty world of eye and ear. सारे पर्वत, ग्रीन हरियाली और ये शक्तिशाली संसार जिसको हम अपनी आँखों से देखते हैं और जिसके बारे में हम अपने कानों से सुनते हैं, उन सबको मैं प्रेम करता हूँ। Both what they half create and what perceive, जो आधे बने हुए हैं, एंड what perceive, और जिसको हम देखते और समझते हैं। Well pleased to recognise in nature, तो उसको अच्छी तरह मैंने प्रकृति में पहचाना है। And the language of the sense, और मैंने अपने सेंस की भावना से, संवेदनाओं की भावना से, the anchor of my purest thought, मैंने जान लिया है कि ये मेरे शुद्ध विचारों का एक एंकर है, यहीं पर मेरे शुद्ध विचार स्थायित्व पा सकते हैं। The nurse, the guide, the guardian of my heart, ये मेरे हार्ट की, heart, soul and all my moral beings, यानी ये मेरा जो जीवन है, ये मेरा जो दिल है, ये मेरी जो आत्मा है, इन सब का जो प्रकृति में व्याप्त आत्मा है वो नर्स का काम करती है, वो गाइड का काम करती है और वो मेरे गार्जियन भी है, यानी कि मुझको संभालती भी है, मेरा मार्गदर्शन भी करती है और मेरी रक्षा भी करती है। अगले विलियम वर्ड्सवर्थ डोरोथी से कहते हैं, अपनी सिस्टर से, नॉर परचांस, यदि कभी ये मुमकिन ना हो, if I were not thus taught, यदि मैं ने तुम्हें इस प्रकार ना बता पाऊँ, should I the more suffer my genial spirit to decay, और कहीं मैं जेनियल स्पिरिट टू डीके, तो मेरे जो मिलनसार आत्मा है उसमें कहीं डीके आ जाए, यानी कि कहीं कमी आ जाए। For thou art with me here upon the bank, क्योंकि तुम मेरे साथ इन नदियों के किनारे हो, of this fair river, thou my dearest friend, हे मेरी प्रिय मित्र, माय डियर डियर फ्रेंड, मेरे प्रिय प्रिय मित्र, in thy voice I catch the language of my former heart and read, कि मैं तुम्हारी आवाज़ में अपने फॉर्मर हार्ट की भाषा को पढ़ पा रहा हूँ, देख पा रहा हूँ। यहाँ पर कह रहे हैं कि जब मैं पहले आया था तो जब भी हम किसी भी चीज़ को पहली पहली बार देखते हैं तो पहली बार देखने में जो एंथुजियाज्म होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, उत्साह बहुत ज़्यादा होता है। तो कह रहा है वही उत्साह जो पहले मेरे दिल में था वो मैं तुम्हारी वॉइस में उसको पकड़ पा रहा हूँ। And read my former pleasure in the soothing lights of thy wild eyes. तुम्हारी जो वाइल्ड आइस हैं उसकी चमक में मैं उस आनंद के प्रकाश को पकड़ पा रहा हूँ, देख पा रहा हूँ। O yes a little while my I may I behold thee what I was once. थोड़ी देर पहले ही मैंने ऐसा देखा तुम्हारी आँखों में, तुम्हारे अंदर, जो मैंने पहले अपने अंदर देखा करता था। My dear dear sister and this prayer I make, और मैं तुमसे ये प्रार्थना करना चाहता हूँ। कौन सी? नोइंग दैट, ये जान लीजिए, nature never did betray the heart that loved her, कि प्रकृति कभी अपने प्रेमी को धोखा नहीं देती, इन प्रकृति कभी बेवफा नहीं होती। इट्स हर प्रिविलेज, प्रकृति का यह एक विशेषा अधिकार है, स्पेशल राइट है। कौन सा वाला? कि वह अपने व्यक्ति को, अपने प्यार करने वाले को कभी धोखा नहीं देती। अगले कह रहे हैं, through all the years of this our life to lead from joy to joy. हम अपने जीवन के जीवन भर एक आनंद से दूसरे आनंद तक बढ़ते रहते हैं, अपने जीवन में आनंद ही लेते रहते हैं। For she can so inform the mind that is within us, तो जो मन हमारे अंदर है, so impress with quietness and beauty, जो शांति और सुंदरता से काफ़ी प्रभावित होता है, so feed with lofty thoughts, और जिसमें कोमल विचार होते हैं, that neither evil tongue, rash judgement और nor the sense sneers of selfish man. तो यहाँ पर कह रहे हैं, यहाँ पर, यहाँ पर कहना चाह रहे हैं, कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक, इन लाइनों में कहना चाह रहे हैं कि प्रकृति ने जो हमको आनंद प्रदान किया है, यानी कि जो हमने यहाँ पर आकर के जितने भी आनंद लिए हैं, वो आनंद हमारे पूरे जीवन भर आगे की ओर बढ़ते रहेंगे और हमारे मार्ग को प्रशस्त करते रहेंगे, लीड करते रहेंगे। और हमारा जो मन है विद इन अस, हमको इतना प्रभावित कर दिया है इस सुंदरता ने, विद क्वाइटनेस एंड ब्यूटी, शांति से और सुंदरता से, And so fed with lofty thoughts, और हमारे जो कोमल विचार हैं वो हमारे अंदर इतने भर गए हैं कि हमारे मन के अंदर इतनी कोमलता आ गई है कि दैट नाइदर ईविल टंग, तो ना तो हमारी बुराई करने वाले, यानी कि जो हमारे पीठ पीछे हमारी बुराई करते हैं, रैश जजमेंट, या जो हमारे प्रति गलत निर्णय लगाते हैं, nor the sneers of selfish man, और ना ही जो स्वार्थी लोग हैं उन लोगों की अवहेलना, nor greetings where no kindness, और ना ही ऐसे अभिवादन जिन अभिवादनों में किसी भी प्रकार की दया नहीं होती है, nor all that decree dreary intercourse of daily life, और ना ही हमारे जीवन के जो उदास मेलजोल होते हैं, shall ever prevail against us, तो ऐसे हमारे विरुद्ध प्रबल नहीं हो पाएंगे। तो यहाँ इस लाइन को समझिए, shall ever prevail against us. कौन कौन सी बातें बताई? स्नीर ऑफ सेल्फिश मैन, यानी कि जो स्वार्थी लोग हैं उनकी क्या अवहेलना, ग्रीटिंग्स जो अभिवादन करते हैं हमारा लोग, उनमें कोई दया नहीं की भावना नहीं होती है, उनकी भावना, या रैश जजमेंट, जब हमारे अंदर कोमल भावनाएं भरी हुई हैं, प्रकृति ने जो हमको कोमल भावनाएं हमारे मन के अंदर उत्पन्न की हैं, जब वो सारी चीज़ें हैं तो ये सारी चीज़ें चाहे हमारे जीवन भर, हमारे जीवन भर या हम पर थोप दी जाएं, हमारे विरुद्ध लगा दी जाएं, तब हम पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। और डिस्टर्ब आवर चीयरफुल फेथ, चाहे हमारे प्रसन्न विश्वास को डिस्टर्ब करें। That all which we behold is full of blessing, तो जो कुछ भी हमने देखा है वो सब ब्लेसिंग से भरा हुआ है, वो सब हमारे आशीर्वादों से भरा हुआ है। Therefore let the moon shine on thee in solitary walk, तो इस प्रकार तुम ये जो चंद्रमा है, इस खुले चंद्रमा में अकेले घूमो। And let misty mountain winds free blow against thee, और जो पर्वत की धुंधल की सुन हवाएं हैं, धुंधल का पर्वत है, उससे जो हवाएं बह रही हैं वो तुम्हारे चेहरे पर पड़ने दो। And after years when these wild ecstasies harp shall be matured, और बरसों बाद जब ये वाइल्ड एक्स्टासीज हैं, जो जंगल की वनों की चरम आनंद हैं जब वो मेचर हो जाएंगे, इनटू अ सोबर प्लेजर, और बहुत ही गंभीर और सादा कह सकते हो आपके आनंद बन जाएंगे। When thy mind shall be a mansion for all lovely form, तो तुम्हारा मन जो है इन सब लवली फॉर्म का एक निवास स्थान बन जाएगा। Thy memory be a dwelling place, तो तुम्हारी यादें एक ऐसा स्थान बन जाएगी जहाँ पर आप बार बार जा सकते हो, घूम सकते हो। For all sweet sounds and harmonies, इतनी ये सब मधुर आवाज़ हैं और जो मधुर सौम्यता है, समरसता है, ओ देन, अरे तब, if solitude और फियर और पेन और ग्रीफ, जब एकांत, भय, दर्द, दुख, शुड बी दाई पोर्शन, जब तुम्हारे जीवन में आ जाएं, विद वाट हीलिंग थॉट्स, तब इन हीलिंग थॉट्स से, इन ताजगी प्रदान करने वाले विचारों से, ऑफ टेंडर जॉय, इन कोमल आनंदों से, विल दाउ रिमेंबर मी, क्या तुम उस समय मुझको याद करोगी। एंड दीज माई एग्जॉर्शंस, और ये मेरा तुम्हारे प्रति उपदेश है, तुम्हें एक सलाह है। नॉर परचांस, कहीं अगर मुमकिन ना हो, if I should be there, should be where I no more can hear thy voice, कि मैं ऐसी जगह पहुंच जाऊं जहां पर मेरे कानों में तुम्हारी आवाज़ ना पहुंच सके। Nor catch from thy wild eyes these gleams, जब मैं तुम्हारी आंखों की इन चम-, चमक को ना देख पाऊँ। और पास्ट एग्जिस्टेंस, पिछले जो बातें आपने देखी हैं, विल दाउ देन फॉरगेट, क्या तुम भूल जाओगी? यानी कि उस समय जब तुम्हारे पास सारी मुसीबतें हैं, मैं तुम्हारे पास नहीं हूँ, जो तुमने यहाँ पर प्रकृति दृश्य देखे हैं, क्या तुम उन सबको भूल जाओगी? That on the bank of this delightful stream, कि इस प्रसन्न नदी के किनारे, we stood together that I so long a worshipper of nature, कि हम दोनों इस नदी के किनारे खड़े हुए थे और मैं जो बरसों से, काफ़ी लंबे समय से प्रकृति को पूजने वाला रहा हूँ। Hither came unwearied in that service, कि मैं यहाँ पर उत्साह से, अनवेरिड का मतलब बिना थके, तो उत्साह से मैं प्रकृति की सेवा में आया था। रादर से ये कह सकते हो, विद वार्मर लव, एक जोश भरे प्रेम के साथ आया था। O with far deeper zeal of holier love, मैं एक बहुत ही गहन, उत्साह भरे पवित्र प्रेम को लेके आया था। Nor wilt thou then forget, ना ही तुम उस समय भूल पाओगी, that after many wandering and many years of absence, कई बार भटकने के बाद, कई वर्ष के एब्सेंस के बाद, these steep wood and lofty cliffs, ये ढलुआ पहाड़ियाँ, ये जंगल, ये उच्च चट्टानें, and this green pastoral landscape, और ये हरा भरा देहाती मैदान, were to me more dear, मुझे अधिक प्रिय थे, both for themselves and for thy sake, खुद के लिए और तुम्हारे लिए भी। उम्मीद कर रहे हैं थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, मैंने कोशिश की है बस। Thank you, all the best.